हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं क्लास दसवीं की पढ़ाई कैसे करें। कई बच्चों के मन में ये चाह रहती है कि वह अपनी ज़िंदगी में एक ऐसी नौकरी करें जिससे उनके पास बहुत सारा पैसा आ जाए, मतलब कोई भी परेशानी ना हो और अपने परिवार वालों की ज़रूरतों को पूरा कर सके। मैंने इसी बात को ध्यान रखते हुए आपकी टेंथ क्लास की पढ़ाई करने का तरीका बताने जा रहा हूँ, जिससे आप अपने जीवन में करेंगे तो आप सफल होना अब मतलब निश्चित है, है ना। तो पहला पॉइंट हमारा है सुबह जल्दी उठें। गई सुबह जल्दी जागना आपके दिन की शुरुआत करने का सबसे पहला कदम है, जिससे कि आप अपना माइंड फ्रेश कर सकते हैं। आपने लोगों से सुना होगा कि सुबह जागकर पढ़ाई करने से पढ़ा हुआ याद रहता है। तो मैं यही बताना चाहूँगा कि आप अपनी परीक्षा में अच्छे नंबर लाने हैं तो आपको रोज़ सुबह पाँच बजे जागकर Class 10th की पढ़ाई करना होगा, जिससे कि आप परीक्षा में अच्छे नंबर ला सकें। और बहुत से लोग दसवीं परीक्षा की मतलब दसवीं क्लास की पढ़ाई करने का सही तरीका नहीं जान पाते। गलत तरीके से हाई स्कूल बोर्ड परीक्षा की पढ़ाई करने के कारण उनके परीक्षा में अंक बहुत कम हो जाते हैं और कभी-कभी तो कई छात्र फेल भी हो जाते हैं, है ना। तो मैं यही बोलना चाहूँगा कि अपना फर्स्ट पॉइंट तो हो गया है कि आपको सुबह जल्दी उठना है। दूसरा पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट। परीक्षा में अच्छे नंबर प्राप्त करने के लिए टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ही ज़रूरी है। टाइम मैनेजमेंट करने से आप कोई भी विषय पढ़ना भूल नहीं पाओगे और आप अपने विषयों को कवर भी कर सकते हैं, आप अपने सब्जेक्ट को कवर कर सकते हैं। महत्वपूर्ण शब्दों को हाईलाइट करें। आपको दसवीं की पढ़ाई करते समय हाईलाइटर मार्कर एक ज़रूर रख लेना है। अपने बुक में जो भी आपको इम्पोर्टेंट पार्ट दिखता है, इम्पोर्टेंट शब्द दिखता है, उसको हाईलाइट कर लेना है। आपने कई टॉपरों से सुना होगा कि वो इम्पोर्टेंट शब्दों को हाईलाइट करते हैं। अनसॉल्व पेपर सॉल्व करें, जो आपके प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनको आपको लगाना है, सॉल्व करना है। गाइस मैं बता देता हूँ, कई लोग अनसॉल्व पेपर करके भी 90 टू 90 एबव परसेंट ला, ला पाते हैं, है ना। पढ़ाई करते समय थोड़ा थोड़ा ब्रेक लें, 40 मिनट की पढ़ाई करें, 20 मिनट का ब्रेक लें, ऐसे ऐसे करके अपनी पढ़ाई को रेगुलर रख सकते हैं आप, है ना। तो यही कुछ हमारे पॉइंट थे, है ना। और लिखकर परीक्षा की तैयारी करें। जो आप लिख रहे हो उससे मतलब जो भी आपने याद किया उसको एक बार लिख लीजिए, ठीक है। आप अपने दोस्तों से आपस में प्रश्न पूछकर पढ़ाई कर सकते हैं, है ना। और परीक्षा जब आप देने जाओ या पेपर देने जाओ तो एक मतलब आपको पूरी अपने सब्जेक्ट का एक रिवीजन कर लेना है, है ना। इससे आपको पता चल जाएगा आपका कितना सिलेबस कंप्लीट है, है ना। और लिखने का सही तरीका देखिए गाइस, आपको लिखने का बहुत बच्चे गलत तरीके से लिखते हैं, है ना। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही बताना चाहता था और आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। And thank you so much for watching video देखने के लिए, और बेस्ट ऑफ लक।